हेलो स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे how to read IR spectra. Normally जो इंडस्ट्री में काम करने वाले जो एम्प्लॉय हैं और Research के स्टूडेंट हैं वो वो रेफरेंस IR data के अकॉर्डिंग अपना एनालिसिस करते हैं। फॉर एग्जांपल कोई कंपाउंड होता है, उसको IR मशीन में रखने के बाद में जो spectra निकलता है, spectra को वो अपने जो एस ओ पीज़ हैं, जो अपने जो इंडियन फार्माकोपिया रेफरेंस है या बीपी या जिसे बोलते हैं अपन ब्रिटिश फार्माकोपिया, उससे रेफरेंस से मिला करके वो अपना कंपाउंड का एनालिसिस करते हैं। पर नॉर्मली जब जो इम्प्योरिटीज़ होती है या कोई अननोन कंपाउंड होता है तो उसका एनालिसिस कैसे किया जाए, उस spectra को कैसे पढ़ें या उसमें कौन-कौन से Functional group प्रेजेंट हैं वो हमें कैसे पता लगे। तो ईजी वे में मैं आज मैं उनको बताना चाह रहा हूँ कि नॉर्मली आपको थोड़ी सी मेहनत करने पर आप IR spectra कैसे पढ़ सकते हैं, उसके अंदर कौन-कौन से Functional group हो सकते हैं, ये एनालिसिस आज हम आज इसके बारे में हम बात करेंगे। नॉर्मली क्या होता है, IR फ्रिक्वेंसी में मिड IR होता है, जो मिड IR में Functional group के एनालिसिस करते हैं। नॉर्मली Functional group रीजन होता है, दूसरा होता है फिंगरप्रिंट रीजन। ये नॉर्मली आप जानते होंगे। Functional group का जो रेंज होता है वो फोर थाउजेंड से फाइव हंड्रेड सेंटीमीटर इनवर्स होता है और फिंगरप्रिंट रीजन का जो रेंज होता है वो होता है one five double zero centimetre inverse to six hundred centimetre inverse. Normally जो spectra होता है IR spectra, जो IR मशीन में आप कंपाउंड के एनालिसिस करने के बाद में spectra मिलता है वो आपको जो स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है वैसा मिलता है। नॉर्मली ये पीक्स होते हैं, एक तरफ इसका ट्रांसमिटेड मोड होता है, दूसरी नीचे होती है इसकी वेवलेंथ जो कि सेंटीमीटर इनवर्स में दी हुई है। नॉर्मली मिड IR रेंज में आपको spectra लेते हैं आप फोर थाउजेंड से सिक्स हंड्रेड तक इसका spectra होता है और ये बीच बीच में जो एब्जॉर्बेंस होती है, जो लाइंस आपको ट्रांसमिटेड मोड में आपको दिखाई देंगी। अब ये पर्टिकुलर जो लाइंस होती हैं वो पर्टिकुलर एक Functional group को एक इंडिकेट करती हैं। तो नॉर्मली आपका फोर थाउजेंड से जो one five double zero centimetre inverse का जो एरिया होगा वो होता है आपका Functional group का एरिया, और उस five one five double zero centimetre inverse से लेकर के सिक्स हंड्रेड इनवर्स तक जो एरिया होता है वो होता है फिंगरप्रिंट रीजन। नॉर्मली अब सबसे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि spectra को रीड कर से कैसे करें, तो एक सिंपल ट्रिक्स है, सिंपल एक आपको थोड़ा सा याद रखना है। उसके बाद में आपको नॉर्मली आप किसी भी spectra को रीड कर सकते हैं कि कौन सा Functional group है इसके अंदर, कौन सा नहीं है या किसका को, कौन सा प्रेजेंट है। तो नॉर्मली आपको ये देखना है कि कोई भी spectra के अंदर ये सी ओ की पीक है, एक ये आता है सत्रह सौ पचास पे, ये होता है सी ओ का पीक जो होता है सत्रह सौ पचास वेवलेंथ पर ये पीक एब्जॉर्ब, एब्जॉर्ब करती है। तो आपको सबसे पहले सत्रह सौ पचास वाली सी ओ की पीक देखनी होती है, जैसा कि इस spectra के अंदर दिखाई दे सी ओ का जो पीक है वो आपको देखना है। नॉर्मली spectra खोलते ही आपको सबसे पहले सी ओ का पीक देखना है, ये पीक देखना है सत्रह सौ से अट्ठारह सौ के बीच में कोई पीक है या नहीं है। अगर कोई है ऐसा शार्प पीक अगर दिखाई दे रही है तो आपको ये मानना चाहिए कि सी ओ का पीक या तो एसिटिक या, या तो आपको सी डब्ल्यू एच ग्रुप होगा या एमाइड ग्रुप होगा या कीटोनिक ग्रुप होगा या एल्डिहाइड ग्रुप ग्रुप होगा। अगर ये पीक नहीं है, सपोज इसमें कोई spectra में ये पीक प्रेजेंट नहीं है, तो कौन कौन से ग्रुप्स हो सकते हैं? अल्कोहल ग्रुप हो सकता है, फिनोल ग्रुप हो सकता है, एमाइड ग्रुप हो सकता है और एस्टर ग्रुप हो सकता है। तो नॉर्मली आपको ये ध्यान रखना है सबसे पहला तो कि आपको सी ओ का जो पीक है वो सत्रह सौ पचास पे आता है, सी डबल बॉन्ड ओ का पीक जो होता है सत्रह सौ पचास। spectra आपको खोला और खोलते ही आपको सबसे पहले देखना होता है सी ओ का पीक। अगर सी ओ का पीक है तो निश्चित है आपका इसमें एल्डिहाइड है, या कीटोन है, एमाइड है या एसिड है, तो ये आपकी संभावित हो सकती है, इसके अंदर स्ट्रक्चर हो, मतलब इसके, इसके अंदर Functional group हो सकता है। तो सबसे पहले आपको देखना है सी ओ का पीक। सेकंड आपको देखना है ओ एच का पीक। ओ एच का ये स्ट्रेचिंग का पीक होता है वो आता है तैंतीस सौ के आसपास, three three double zero centimetre इस पर इन्वर्स पर आपको ऐसा पीक दिखाई देगा। एज ए जो इंडिया का नीचे वाला जो मैप होता है, एज ए भारत का जो मैप होता है, वो तैंतीस सौ के आसपास आसपास आपको दिखाई देगा। नॉर्मली यहाँ पर ये जहाँ पर C O S P three stretching लिखी हुई है वहाँ पर आपको एक ब्रॉड पीक दिखाई देगा ऐसा वाला, जिसके अंदर या ऐसा इस टाइप का, तो मीन्स आपका ओ एच ग्रुप आपका प्रेजेंट है। हाइड्रोजन बॉन्डेड और नॉन नॉन बॉन्डेड की बात हम आगे करेंगे। तीसरा है आपका एन एच पीक। एन एच का पीक होता है, एन एच का पीक, सी एच का पीक और ओ एच का पीक। आपको नॉर्मली याद रखना है सी ओ का जो पीक आता है वो होता है सत्रह सौ पचास पे, एन एच ओ एच का पीक आता है वो तैंतीस सौ पे, और सी एच एन एच और ओ एच इसका पीक तैंतीस सौ से पैंतीस सौ के बीच में आता है। तो नॉर्मली जो सी एच का पीक होगा वो आपको इस तरह दिखाई देगा, एन एच का पीक आपको इस तरह दिखाई देगा। तो आपको स्ट्रक्चर को देखना है कि तैंतीस सौ के आसपास जो पीक आते हैं वो किस किस के आते हैं, सी एच का, ओ एच का और एन एच का। ये तीनों पीक इस तरह से दिखाई देंगे, मीन्स है आपका ये ग्रुप ओ एच ग्रुप या एन एच ग्रुप आपका प्रेजेंट है। एन एच ग्रुप प्रेजेंट है तो निश्चित एमाइड ग्रुप होता है। जैसे सी एच की पीक आपको तैंतीस सौ के आसपास यहाँ मिलेंगे। अभी आगे बात करेंगे कि एस पी थ्री है, एस पी टू है, स्ट्रेचिंग है, बेंडिंग है, ये सारी चीज़ें आगे बात करेंगे। नॉर्मली अपन ए, हम जो दे, देख रहे हैं केवल spectra को जो ए, देखने के बाद में आपको नॉर्मल आइडिया कैसे मिलेगा कि कौन सा Functional group इसमें हो सकता है। तो नॉर्मली आपको सी ओ का पता सी ओ का पता लग गया, इसके बाद में ओ एच का पता लग गया, अब एन एच का पता लग गया। एन एच का जो पीक आएगा इस तरह से आएगा, आपको याद याद रखना है। ओ एच का पीक आपको इस तरह से आएगा, बिल्कुल ब्रॉड पीक है ऐसा। और एन एच का जो पीक आएगा वो जिग जैग आपको यहाँ नजर आएंगे, that is the N H peak. उसका वेवलेंथ जो होगा, जो लैम्डा होगा वो होगा तैंतीस सौ से पैंतीस सौ के बीच में। अब आपका आता है डबल बॉन्ड। अब आपको ये देखना है कि जो सी एच स्ट्रेचिंग होगी, जो सी एच का पीक जो मिलता है बत्तीस सौ से तैंतीस सौ के बीच में, वो इस टाइप के होंगे। तो सी एच के पीक इस टाइप के हो सकते हैं, जैसे कि ये जिगजैग होता है ना, एक तो ओ एच का पीक भी ये, ये है, साथ में ओ एच के साथ में सी एच के पीक है। तो सी एच ओ एच का जो ब्रॉड बैंड होगा उसके साथ साथ में नीचे की तरफ एक बत्तीस सौ के आसपास ये जो जिगजैग की स्ट्रक्चर टाइप में पीक्स होंगे वो आपके सी एच के पीक होंगे, सी एच स्ट्रेचिंग के पीक होंगे। इसके आगे आप अब डबल जो जो एस पी थ्री होगा, अगर आपका zigzag peak S P three S P three carbon वाला है तो तीन हज़ार के आसपास आपका एब्जॉर्बेंस दिखाएगा। और अगर एस पी टू कार्बन होगा जिसमें डबल बॉन्ड सी से जुड़ा हुआ हो वो बत्तीस सौ के आसपास दिखाएगा, और एस पी होगा तो तैंतीस सौ के आसपास दिखाएगा। अगर इस कंपाउंड में डबल बॉन्ड प्रेजेंट है तो आपको ये ध्यान रखना है डबल बॉन्ड हरदम सोलह सौ के आसपास शो करता है। तो जैसे कि ये आपका एल्कोहल का पीक है, साथ में ये जो पीक है वो सोलह सौ के आसपास ऐसे शार्प पीक आता है, तो मीन्स डबल बॉन्ड प्रेजेंट है। डबल बॉन्ड कैसे, डबल बॉन्ड अगर प्रेजेंट है, अगर कोई भी, अगर कोई spectra में अगर ऐसा पीक आता है, फॉर एग्जांपल इसमें देखिए आप, जैसे कि spectra में ये सी ओ का पीक आ गया, अब इसमें कोई डबल बॉन्ड नहीं है। सपोज इसमें देखिए आप, जैसे कि इसमें कोई डबल बॉन्ड नहीं है, तो आपको सोलह सौ के आसपास जो है ना, चौदह सौ सोलह सौ के बीच में आपको एक पीक दिखाई देगा, वो होगा आपका डबल बॉन्ड का। अगर डबल बॉन्ड आपका प्रेजेंट है, डबल बॉन्ड है, इसमें ऐसा पीक दिखाई दे रहा है, तो आपको क्या क्या स्ट्रक्चर हो सकती है, सी डबल बॉन्ड सी हो सकता है, सी डबल बॉन्ड ओ सकता है, और सी डबल बॉन्ड एन हो सकता है, C double bond N double bond O सकता है। सपोज आपके सी डबल बॉन्ड ओ है, या फॉर एग्जांपल ये, अब इसमें डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, तो इसमें चौदह सौ ये सोलह सौ के आसपास एक, एक और पीक आपको दिखाई दे रही है। ये जो पीक है सी ओ के जस्ट पास वाली, ये आपका डबल बॉन्ड का पीक शो करती है। इसी प्रकार आगे चलते हैं। डबल बॉन्ड के बाद में आप दिखाए, आपको देखते, आप देखते हैं कि डबल बॉन्ड हो गया। इसके बाद में आपको ट्रिपल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड आप देखिए कि ट्रिपल बॉन्ड का जो पीक मिलेगा आपको वो मिलेगा इक्कीस सौ पचास से लेकर के बाईस सौ बीस तक। ये आपको नॉर्मली याद रखना है, इक्कीस सौ से बाईस सौ के बीच में आपको ट्रिपल बॉन्ड का एक शार्प पीक मिलता है। जहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड होगा मतलब एन ट्रिपल बॉन्ड सी या ट्रिपल बॉन्ड जहाँ भी होगा, ट्रिपल बॉन्ड सी एच वाले जो पीक हैं, ट्रिपल बॉन्ड सी एच, तो जहाँ ट्रिपल बॉन्ड है सी ट्रिपल बॉन्ड सी, वो पीक आपको मिलेगी बाईस सौ की, इक्कीस सौ बाईस सौ के आसपास। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ट्रिपल बॉन्ड का पीक कहाँ आता है, बाईस सौ के आसपास। डबल बॉन्ड का पीक कहाँ आता है, सोलह सौ के आसपास। सी डबल बॉन्डो का पीक, पीक कहाँ आता है, सत्रह सौ पचास के आसपास। ओ एच का पीक कहाँ आता है, तीन हज़ार तैंतीस सौ के आसपास, तैंतीस सौ या तीन हज़ार के आसपास आता है। एन एच का पीक कहाँ आता है, तैंतीस सौ के आसपास। अगर C S P three carbon है या स्ट्रेचिंग है, सी एच स्ट्रेचिंग कहाँ आती है, तीन हज़ार से लेकर के बत्तीस सौ के आसपास सी एच स्ट्रेचिंग आती है। तो नॉर्मली आपको ये अगर एक दो बार आप इसको इस video को देखेंगे तो आपको याद हो जाएगा। नॉर्मली आपको होता है एरोमेटिक अगर कंपाउंड होता है तो क्या होता है, अगर एरोमेटिक कंपाउंड है किसी भी कंप-, किसी भी आपके केमी-, उसके अंदर रॉ मटेरियल में, तो आपको नॉर्मली एरोमेटिक कंपाउंड के जो पीक मिलेंगे चौदह सौ, पंद्रह सौ, सोलह सौ के बीच में मिलेंगे। चौदह सौ, पंद्रह सौ, सोलह सौ के अंदर जो पीक मिलेंगे वो एरोमेटिक कंपाउंड को शो करते हैं। ऐसे आपको शार्प पीक मिलेंगे जैसे दिखाई दे रहा है। अब इसके अंदर अगर इसका मेटा सब्सटीट्यूटेड है या ऑर्थो सब्सटीट्यूटेड है या पैरा सब्सटीट्यूटेड है, ऑर्थो ग्रुप पे कोई ग्रुप जुड़ा हुआ है, मेटा पे कोई ग्रुप जुड़ा हुआ है, पैरा पे कोई ग्रुप जुड़ा हुआ है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, चौदह सौ, पंद्रह सौ, सोलह सौ पे आपने पीक देख लिया। उसके बाद में आपको देख करना है कि दो हज़ार के, दो हज़ार से लेकर के अट्ठारह सौ के बीच में आपको ऐसे ऐसे पीक मिलते हैं। सपोज इस टाइप का पीक मिलता है जो ऑर्थो को इंडिकेट करता है, मेटा वाला जो पीक होता है इस प्रकार का पीक इंडिकेट करता है, और पैरा वाला जो पीक है इस प्रकार का पीक करता है, पीक इंडिकेट करता है। तो मेटा के पीकों में तीन पीक आएंगे दो हज़ार से अट्ठारह सौ के बीच में।
ऑर्थो का पीक 2000 से 18 के बीच ऐसा बिल्कुल ब्रॉड पीक आएगा। और जो पैरा है उसमें दो पीक आएंगे शार्प पीक, इसमें मेटा में तीन पीक आते हैं शार्प पीक और ऑर्थो पैरा के अंदर दो पीक आते हैं। और आपको देखना है 1400, 1500, 1600 पे आपको पीक मिलेंगे। That is the aromatic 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 जो कंपाउंड है वो प्रेजेंट है, आपका एरोमेटिक ग्रुप उसके अंदर प्रेजेंट है। उस पर आर्थो मेटा पैरा पे कोई सब्सटीट्यूशन है तो आप उसके बाद में 2000 से 1800 के बीच में देख लीजिए। उसके बाद में आते हैं फिंगरप्रिंट रीजन। फिंगरप्रिंट में क्या होता है कि आपको Functional group रीजन के बाद में आपको आइडेंटिफाई करना है कोई भी ग्रुप को। सपोज सी ओ ग्रुप है, अब इसमें एल्डिहाइड है या कीटोन है, सेम ग्रुप अगर कीटोन है तो आपको ये डबल ये फिंगर प्रिंट रीजन है उससे मिलेगा। तो आपको सी एच बेंडिंग है वो याद रखना पड़ेगा, 1350 पे आता है। सी एच टू बेंडिंग है 1400 के आसपास आता है। C double O C double bond O bending जो होता है एल्डिहाइड का वो 1350 के आसपास आता है। बेंजीन का जो सब्सटीट्यूशन होता है वो 1000 से 600 के बीच में आता है। एन एच का जो बेंडिंग है वो 1600 के आसपास आता है। एस्टर का होता है 1745 के आसपास आता है। ईथर का होता है वो 1080 आता है। तो आपको क्या याद रखना है, एन एच बेंडिंग रखना है 1600। एन एच आपको दे, देखना है पहले 3300 पे और उसके बाद में आपको 1600 पे चेक करना है। अगर ये है तो एन एच बेंडिंग भी है और एन एच एन मतलब एमाइड ग्रुप आपका प्रेजेंट है। जो C double bond O group है वो आपका वहाँ पर कहाँ देखना है, 1750 पे देखना है और साथ में तेरह सौ पच-, तेरह सौ पचास पे भी देखना है। सी एच टू अगर आपको बत्तीस सौ तैंतीस सौ पे अगर C H bending C H stretching मिलती है तो बेंडिंग आपको कहाँ देखनी है, 1350 से 1400 के बीच में। अगर आपको एस्टर ग्रुप मिलता है, केवल एस्टर ग्रुप है, तो आपको सीधी शार्प पीक आएगी, बड़ी शार्प पीक आएगी तेरह सत्रह सौ पैंतालीस के बीच में, 1745 से 1720 के बीच में। ईथर अगर प्रेजेंट है तो 1080 पे एक शार्प पीक मिलेगी आपको। दो चीज़ आपको देखनी है, केवल एस्टर का याद रखना है, ईथर का याद रखना है, बाकी आपको सब पूरा कंप्लीट आपको स्ट्रेचिंग याद है तो बेंडिंग ऑटोमेटिक आप देख लेंगे। अगर, अगर आपको बेंजीन रिंग है तो आपको 1400, 1500, 1600 देखिए और उसके बाद में 1000 पे आ जाइए। सब्स्टिट्यू-, सब्स्टिट्यूशन देखना है तो आपको 2000 से लेकर के 1800 के बीच में देखना है। तो ये सारी चीज़ें आपको 2-3 बार अगर video देखेंगे आप तो आप एनालिसिस कर सकेंगे। अब आप नॉर्मली आप हम एक spectra है उसकी एनालिसिस करते हैं। फॉर एग्जांपल ये, ये इस spectra है तो आप देखिए इसमें C S three, C S, C S three, C double bond O. तो आपको spectra खोलते सबसे पहले तो क्या करना है, सी ओ का बैंड देखना है। 1750 पे सी ओ का बैंड है। अब सी ओ का बैंड 1300 पे भी देखना है, एक 1300 के आसपास भी आपको यहाँ पर एक पीक मिलेगा, 1300 1400, ये आपका सी एच बेंडिंग हो गया। अब इसके अलावा सी एच इसमें और कोई Functional group आप एल्कोहल का, एल्कोहल का कोई यहाँ पर पीक नहीं है तो आपको इस यहाँ पर जिग जैग पीक है, मीन्स आपका सी एच स्ट्रेचिंग है। एस पी थ्री कार्बन है, 3200 के आसपास इसकी रेंज आ रही है, 3200 मतलब आपका एस मतलब 3000 के आसपास आ रही है, सॉरी, तो एस पी थ्री कार्बन है, एस पी टू होगा तो 3200 के आसपास आएगा। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि इसके अंदर क्या है, सी एच स्ट्रेचिंग है और साथ साथ में सी डबल बॉन्ड ओ एक Functional group आपका प्रेजेंट है। तो आप ये कंफर्म कर सकते हैं कि इसमें कौन सा Functional group प्रेजेंट है, C double bond O ketonic group present है इसके अंदर। तो आप ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अदर, अदर डाटा की वजह, अदर, अदर डाटा के साथ में आप इसकी स्ट्रक्चर भी आप बना सकते हैं, या एलिडिशन कर सकते हैं। तो नॉर्मली आज हमने देखा कि Functional group रीजन में कौन कैसे spectra पढ़ते हैं, कि नॉर्मली इसका बहुत सिंपल ट्रिक है। और भी video बनाऊंगा, अगर आपको ये पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। Thank you.